दोस्तों इमेजन करो पैसा कमाने का एक ऐसा मौका जिसमें सिंपल गेम्स जैसे के रॉक पेपर सीजर चीतने वाले को 10 मिलियन मिलेंगे लेकिन अगर हार गए तो सारी जिन्दगी एक प्रिजन में काम करना पड़ेगा वो भी बिना सेलरी के कुछ ऐसा ही हम देखने वाले हैं आज किस थ्रिलर ड्रामा मूवी में जिसका नाम है काई जी दा अल्टिमेट गैंबलर फिल्म के स्टार्ट में हमें 1996 की एक तुफानी राद दिखाई गई है जहां एक फिनेंशल कंसर्टिंग फिर्म टियाई का प्रेजिडेंट का जुटाका अपने इंपलॉई से पूछता है कि ऐसी क्या चीज है जो इंसान को अल्टिमेट पावर देती है सब लोग अपने अपने आंसर्स देते हैं तो बोस को एक इंपलाई यूखियो का जवाब पसंद आता है कि अल्टिमेट पावर आपकी तरह फिनेंशल मसल बनाने में है और इससे अपना किंगडम बनाना चाहिए जिसके लिए जैपैन में ऐसे बहुत से होपलेस लोग हैं जिनसे हम कंस्ट्रक्शन के लिए लेबर का काम ले सकते हैं देन कुछ टाइम बाद हम एक लटकी काईजी को देखते हैं उसकी लाइफ काफी हार्ट थी वो हर टाइम लोटरी टिकेट्स खरीदता रहता था कि शायद उसकी फूटी किसमत बदल चाए मगर आज तक जीता नहीं था एक दिन जॉब से घर वापस जाते हुए बेबसी से वो एक मर्स्टेडीस को किक मारता है तो कुछ बॉडी गार्ड उसके पीछे लग जाते हैं जिनके साथ एक लेड़ी रिंको भी थी वो लोग काईजी को बात करने के लिए आफिस मे ले जाते हैं रिंको बताती है कि दो साल पहले काईजी ने दोस्त के लॉण कोंट्रेक्ट पर एज़ गरंटीर साइन किये थे एज़ अब वो दोस्काइब हो चुका था तो लॉण के पैसे काईजी को वापस देने होंगे और इंट्रस्ट की वज़ा से वो लॉण दो मिलियन येन वो चुका था अब क्योंके काईजी इतने वैसे नहीं दे सकता था तो रिंको उसे एक डील ओफर करती है वो ये कि गैंबलिंग शिप पर आज रात गेम खेला जाएगा अगर काईजी वो गेम जीत गया तो उसका सारा लोन माफ कर दिया जाएगा इससे काईजी अपनी जिंदगी बदल सकता है अब बैसे भी काईजी के पास कोई दूसरा ओप्शन नहीं था तो वो रिंको की डील एक्सेप्ट कर लेता है शाम को रिंको काईजी की प्रोफाइल कंपनी को देते हुए बोलती है कि उसने अपना कोटा पूरा कर लिया ये वो ही काउजू टाका की कंपनी थी रात को काईजी शिप पर चाता है तो महां उसकी तरह के और भी बहुत से लूजर्स थे यूकियो हो स्टार जो उन सबको गेम के रूल समझाता है हर प्लेयर को तीन स्टार्स दिये जाते हैं हर स्टार की वर्त एक मिलियन येन थी और इन पर हर मिनिट का एक परसेंड इंडरस्ट भी चार्ज होना था जीतने वाले को ये स्टार्स मिलेंगे और गेम खेलने के लिए हर प्लेयर को 12 रॉक पेपर सीजर्स के कार्ड दिये जाते हैं उन्हें अपने लिए ओपोनेट प्लेयर ढूंड का रॉक पेपर सीजर्स खेलना था जो भी प्लेयर हारेगा उसे अपना एक स्टार सामने वाले प्लेयर को देना होगा और 30 मिनिट के अंदर सभी कार्ट्स खतम करने होंगे जिस भी प्लेयर के पास 3 या उसे ज़्यादा स्टार्स हुए वो जीत जाएगा हारने वाले प्लेयर के साथ क्या हो गई अभी नहीं बताया जाता दैन यूक्यों के वहां से जाते ही सब लोग ओपनेट प्लेयर डूरने लगते हैं तब ही काजी के पास एक आदमी फनाई आके प्लैन बनाता है कि अगर वो दोनों सेम कार्ट्स फैंकर ड्रॉ कर लें तो उन्हें अपने स्टार्स नहीं देने पड़ेंगे काजी ओफर एक्सेट कर लेता है और गेम नॉर्मली स्टार्ट हो जाती है दोनों ही अपने कार्ट्स खतम करते जा रहे थे बट लास्ट मिनिट पर फनाई चिटिंग करके काजी को हरा देता है जिससे उसके दो स्टार्स फनाई को मिल गए थे और अब काजी के पास सिरफ एक कार्ड और एक स्टार बचा था गुसे में वो अपना कार्ड फैंकर फनाई को पंच मार के नीचे गिरा देता है उसके नाख से खून निकलने लगा था और कुछ डॉप्स काजी के कार्ड्स पर भी गिर जाते है देन गार्ड आकर दोनों को एक दूसरे से लग करते हैं और यही नहीं अब फनाई सब को बता देता है कि काजी का लास्ट कार्ड सीजर्स का है सो कोई भी उसे इजली हरा सकता है जिस पर काजी भी बोल देता है कि फनाई का लास्ट कार्ड रॉक का है बाकी सबको लगता है कि शायद ये इन लोगों का कोई ट्रिक है तबी गार्ड्स एक आदमी इशिदा को लेकर आते हैं जो कि अपने कार्ड्स फलश करके गेम खतम करना चाह रहा था मगर बग किस्मती से पकड़ा गया था गेम टाइम खतम होने में सिरफ 10 मिनिट बचे थे कि तबी फनाई सबको आइडिया देता है कि हमें अपने कार्ड्स री शफल करने चाहिए इस तरह किसी को पता नहीं चलेगा कि किसके पास कौन सा कार्ड है सब लोग अपने कार्ड्स फनाई को दे देते हैं काईजी भी क्योंकि उसके पास एक प्लैन था फनाई शफल के बाद भी काईजी को वही ब्लड स्टेन वाला कार्ड ही वापस करता है जिस पर काईजी इशिदा को साथ मिला कर फनाई को हराने का डिसाइड करता है फनाई को लगता है कि वो जीत जाएगा क्योंकि उसे पता था कि काईजी के पास कौन सा कार्ड है मगर काईजी उसे असानी से हरा देता है क्योंकि उसने इशिदा के कार्ड पर ब्लड मार्क लगा के अपना कार्ड उससे एक्सचेंज कर लिया था एंड जीतने के बाद वो और इशिदा फनाई के स्टार्स को अपस में डिवाइट कर लेते हैं इसके बाद वो दोनों अपने सब कार्ड्स को ड्रॉ करके बॉक्स में डाल देते हैं मतलब वो दोनों नी जीत चुके थे इस खुशी को सेलिब्रेट करते हुए गेम का टाइम भी खतम हो जाता है मगर तभी इशिदा को अपनी पॉकेट में से एक कार्ड मिलता है जिसके बारे में शायद वो भूल चुका था गार्ड इशिदा को ले जाने लगते हैं तो काईजी बोलता है कि हम दोनों ने टीम अप दिया था इसलिए हार में भी मैं इशिदा के साथ हूँ सो उन दोनों को ही अंडरग्राउंड ले जाया जाता है जहां उनकी अंदर माइक्रोचुप इंस्टॉल करके बाजू पर कंपनी की स्टेंप एंबेड की जाती है और फिर सबी लोजर्स को काजुटाका के अंडरग्राउंड किंग्डम की कंस्ट्रक्शन के लिए लेबर के काम में लगा दिया चाता है जहां वरकिंग कंडिशन्स बहुत हाट थी उन्हें कई घंटों काम करना पड़ता था बिना ब्रेक के खाना भी प्रॉपर नहीं मिलता था और सबको छोटी सी जगा पर एक साथ सोना पड़ता था उनकी पे बहुती कम थी जो कि यहां की लोकल करनसी पैरिका में थी अगर कैजी की सैलरी को येन में काउंट किया जाए तो साड़े 300 येन्स पर डे बनती थी काजी इसको सेफ करने का प्लैन करता है ताकि अपना कर्स चुका सके मगर जल्द ही मैनेजर एक कार्ट लेकर आ जाता है जिसमें बीर और मज़े मज़े की खाने की चीजें थी काजी ना चाहते हुए भी अपनी सारी कमाई इन चीजों में उड़ा देता है सब वरकर्स ही ऐसा करते हैं और असल में ये कमपनी का प्लैन था कि इस तरह वो सालों तक फ्री में काम कराते रहेंगे अगले दिन उनके काम की जगा पर अर्थ को एक आ जाता है जिससे इशिदा को चोट लग गई थी काजी उसे वहां के लोकल हॉस्पिटल में लेकर चाता है तो पता चलता है के वहां भी पैसे देने पड़ेंगे बहुत से लोग पहले ही पैसे ना होने की वज़़ा से वहां बिमार पड़े थे उदर काजी को एक आदमी मोकोटो मिलता है जो बताता है कि ये सिस्टम बनाया ही उन्हें हराने के लिए गया है इससे वो लोग कभी निकल नहीं सकते ये सब सुनकर काजी की हर उमीद खतम होने लगती है बड़ डॉक्टर बताता है कि एक और गेम है ब्रेव मैं रोड जिसके लिए जल्दी कंपनी वाले प्लेयर्स चूज करने आएंगे अगली बार जब स्नैक कार्ट आती है तो काजी अपने सातियों से होश में आने के लिए कहता है और बोलता है कि ये फॉर मैं हमें ट्रिक कर रहा है तब ही अचानक कुछ कार्ट सहारा को लेने आ जाते हैं क्यूंकि उसे ब्रेव मैं रोड गेम के लिए चुना गया था ये बहुत ही खतरनाग गेम थी जिसमें जीतने पर अजादी और हारने पर मौत मिलनी थी काईजी और इशिदा भी गेम के लिए तियार हो जाते हैं तो उन सब को आँखों पर ब्लाइंड फोल्ड और हाथ बांद कर महां से लिए जाया जाता है और जब उनकी आँखों से पट्टी उतारी जाती है तो वो सब एक बहुती उंची बिल्डिंग की छट पर थे करते हुए भी नहीं जा सकते थे क्योंकि उनमें करंट था और हाथ लगाने पर जोरतार बिजली का जटका लगेगा दूसरी बिल्डिंग में बैटे कुछ वी आईपी सोशल लोगों को इस गेम की लाइफ ट्रांसमिशन दिखाई जा रही थी ये सब देखकर सभी प्लेयर्स बहुत ज़्यादा डर जाते हैं मगर जब काईजी खेलने के लिए तियार होता है तो बाकी सब में भी थोड़ी हिम्मत आ जाती है योक्यों वापस होटल चला जाता है चहां वो और रिंको उन वी आईपीस को होस्ट कर रहे थे मीनवाइल काईजी सब प्लेयर्स के शूद्स पर स्टेट नाइन बना देता है ताके वो लोग इसकी मदद से खुद को बीम पर सीधा रख सकें उसके बाद सब लोग आईस्ता आगे बढ़ने लगते हैं काईजी अचानक से स्लिप होने लगा था मगर वो अपना बैलन्स रिकवर कर लेता है बट तभी जोड़ तार बिजली कड़कती है मतब तुफान आने वाला था सब लोग नर्वस हो जाते हैं और एक लड़का स्लिप होके नीचे गिर जाता है जिससे बाकी सब की हिमत फिर से गिर जाती है और एक एक करके सब लोग गिरने लगते हैं जिसके बाद अब सिरफ काईजी, सहारा और इशिदा ही बचे थे उधर सब लोग प्लेयर्स के गिरने को सेलिब्रेट कर रहे थे जो रिंकों को काफी बुरा लगता है अब तेज बारिश भी स्टार्ट हो चुकी थी और इशिदा की हिमत जवाब दे जाती है वो काईजी को अपना वाचर दे कर बोलता है कि इसे कैश कराके पैसे मेरी बेटी को भीज देना एंड देन वो अपनी बोडी को खमोशी से नीचे गिरा देता है ताकि उसके फ्रेंड्स पैनिक ना करें एट लास सहारा और कैजी बीम क्रोस करके होटल के तरवाजे पर पहुंच जाते हैं तबी काजी नोटिस करता है कि काजू टाका उपर खिटकी में से उनने देख रहा है मतलब अभी भी शायद कुछ होना बाकी था एंड देन जब सहारा दर्वाता कोलता है तो अंदर और बाहर के डिफरेंट एयर प्रेशर की वज़ा से वो नीचे गिर के मर जाता है काजी भी स्लिप हुआ था मगर वो किसी तरह वापस उपर आ जाता है अंदर जाने पर सब उसके लिए क्लैप करते हैं क्योंके इस गेम में जीतने वाला वो आज तक का पहला इंसान था काजू ठाका काजी को कॉंग्रेट्स करता है साथ ही वो यूकियों को अपने किंग्डम में सिटिदन्शिप भी देता है क्योंके उसने उन्हें इतना अच्छा शो दिखाया उसके बाद काजी उनसे पैसे देने को कहता है तो उसे पता चलता है कि इशीदा का वाचर इन्वैलेड हो चुका था उसके मरने से और काजी के पैसों में से भी वो लो कर्स की रकम काट लेते हैं सो एट लाश उसके पास अब सिरफ साथ लाख पचास अजार येन बचे थे अब वो इशीदा की बेटी को पैसे कैसे बेचेगा ये सोचकर काजी यूक्यों को पंच मारने की कोशिश करता है मगर गार्ड उसे रोक देते हैं काज़ो टाका उसके एटिट्यूट से काफी इंप्रेस हुआ था सो वो से एक और गेम खिलने का चैंस देता है और इस गेम का नाम था E-Cards और अप्पी बारियों क्यों खुद उसका ओपनेंट प्लेयर था दोनों प्लेयर को पांच कार्ड का एक सेट चूज करना था कार्ड के टोटल दो सेट थे एक सेट में चार सिटिजन और एक एमपरर का कार्ड था और दूसरे सेट में चार सिटिजन और एक स्लेव का कार्ड जिस प्लेयर के पास स्लेव वाला सेट होगा वो पहली move के लेगा अगर दोनों के citizens हुए तो draw हो जाएगा स्लेव वाले card को citizen हराएगा और citizen वाले card को emperor हरा सकता है और इसी तरह स्लेव emperor को अब काजी को choose करना था कि वो कौन सा set लेगा और अगर स्लेव set वाला player जीतेगा उसे बैट से 10 कुना जादा पैसे दिये जाएगे जादा पैसों की लालच में काजी राजू बन जाता है और वो स्लेव वाला set चुनता है मगर वो ये भूल चुका था कि इस तरह यूक्यो के उसे हराने के chances बढ़ जाएगे क्योंके सेटिजन्स भी स्लेव को बीट कर सकते थे ये match अंडरग्राउंड लेबर्स को टीवी पर भी दिखाया जा रहा था स्टार्ट में काजी दो बार सेटिजन्स चलता है जिससे वो ड्रॉ हो गए थे मगर जब वो स्लेव चलता है तो यूक्यो से हरा देता है गेम काफी जल्दी खतम हो गया था तो काजू ठाका काजी को कुछ पैसे उधार देता है ताके वो एक बार फिर दुबारा खेले अब की बार काजी नोटिस करता है के यूक्यो ना तो अपने काज डेख रहा है और ना ही उसकी तरफ जो के कगाफी जीब था तो वेज़ा सप्राइज टेक्टिफ स्लेव का काज चलता है मंकर यूक्यो को पता चल जाता है और वो citizen के card से उसे हरा देता है Guards काजी को लेने आते हैं तो वो notice करता है कि Yukio ने एक different watch पहन रखी है और वो सोचने लगता है कि आकर Yukio ने ये game कैसे जीता और उसे समझ आती है कि ये सब उसकी microchip की वज़ा से हुआ है Yukio's watch के थू काजी के रिंको को वहां बुलाता है और उसे plan बताकर 50 million yen उधार देने को कहता है ताकि एक बार फिर से खेल सके जिस पर रिंको एगरी करके उसे game room में वापस ले चाती है जहां काजू टाका काजी के surprise से बहुत होश हुआ था और वो Yukio को बारा खेलने का order देता है game start करने से पहले काजी अपना सर मिरर में मार के जखमी कर लेता है ताकि उसके वाइटल्स Yukio की वाच पर crazy numbers चो करें उसके बार table पर आके वो तीन cards उठा कर चुपा लेता है and फिर एक card को बदल देता है Yukio से चुपके table पर रखे card पर उसके blood drops भी लग चुके थे game start होती है और पहली बार Yukio nervous हो रहा था क्योंकि अब वो watch पर विश्वास नहीं कर सकता था पहले round में cards draw हो जाते है अगले round में काजी blood stain वाला card केलता है Yukio को याद आता है कि blood stains वाले card slave और citizen थे सो वो citizen चलता है जो के again draw हो गया था Yukio confident हो जाता है कि काजी का अगला blood stain वाला card slave होगा एक और citizen draw के बाद काजी blood stain वाला card केलता है Yukio को लगता है कि पहले की तरह काजी ने दुबारा trick करके दूसरे card पर blood stain लगा दिया होगा सो वो emperor का card चलता है मगर काजी ने slave का card केला था सो वो जीत जाता है Underground workers भी काजी की जीत को celebrate करते हैं काजी यूकियो को बताता है कि उसने card swap करने का सिरफ pretend किया था असल में card swap नहीं किये थे काजो टाका यूकियो पर गुसा करता है कि उसने उसके इतने सारे पैसे हरा दिये कुछ मिला दिया था होश में आने पर वो देखता है कि रिंको सारे पैसे ले गई उसने काजी के लिए कलेटर भी जोड़ा था अब लास्ट में उसके पास सिरफ 4,50,000 येन बचे थे उदर रिंको company card फैंक कर अपनी freedom enjoy कर रही थी लेटर ओन इशिदा की वेटी को envelope मिलता है जिसमें 4,50,000 येन थे और उसके डैड का बॉचर भी और इसके साथ ही ये movie यहीं पर खतम हो जाती है